नमस्कार, मैं Sunita KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए कामतानाथ जी की कहानी छुट्टियाँ। रिक्शा वाला सामान दरवाजे पर रखकर चला गया। उसने होल डाल वहीं बाहर चबूतरे पर पड़ा रहने दिया और बक्स लेकर जीना चढ़ने लगा। माँ बाहर छत पर ही चारपाई पर बैठी थी। उन्होंने उसकी ओर देखा, पहचाना या नहीं वह जान नहीं सका। वह इतना जानता है कि माँ को अब बहुत कम दिखाई देता है। उसने बक्स वहीं फर्श पर रख दिया और झुक झुक कर माँ के पैर छू लिए। आ गए? माँ ने कहा। हाँ, उसने कहा। एक क्षण रुका, फिर नीचे होल्डा लेने चला गया। होल्डा लाकर उसे भी उसने वहीं छत पर पटक दिया और चारपाई पर बैठकर हाँफने सा लगा। होल्डाल खासी वजनी था और उसे लेकर सीढ़ी चढ़ने से वह थक सा गया था। सतीश, उसका छोटा भाई, अंदर कमरे से निकलकर आया और झुककर उसने उसके पैर छुए। उसने कुछ कहा नहीं, बस पैर समेटकर एक अन्य मनसकता सी व्यक्त की कि जैसे उसे यह सब पसंद ना हो। सतीश भी कुछ नहीं बोला बोला सीने पर हाथ बांधकर चुपचाप वहीं खड़ा हो गया। उसने देखा माँ के चेहरे पर विचित्र सी गंभीरता थी। तीन महीने उसे घर छोड़े हुए थे, परंतु इन्हीं तीन महीनों में जाने क्या हो गया था कि अपना ही घर उसे पराया लगने लगा था। उसने चारों ओर दृष्टि दौड़ाकर देखा। पाइप के पास वाली दीवार पर काई जमी थी। आंगन के जंगले के किनारे वाला सरिया टूटकर मगर के मुंह की तरह ऊपर उठाया था। छत की मुंडेर की ईंटें अभी भी टूटी हुई थी। कमरे की खिड़की का दरवाज़ा आधा टूटा हुआ था। पाइप के ऊपर वाली दुचत्ती में चैले भरे थे। हाँ, जीने के सामने भरौटे में एक कोने में लकड़ी के बुरादे का ढेर था जो पहले नहीं था। कुछ विशेष तो नहीं बदला, फिर भी उसे अपना घर पराया क्यों लगने लगा था? वह सोचने लगा, शायद अधिक दिनों एक चीज को ना देखने से ऐसा ही होता हो। नीचे किराएदार है क्या? उसने माँ से पूछा। हाँ, आजकल घर गए हैं। कौन है? यही कोई गुप्ता है। कहाँ काम करते हैं? पीडब्ल्यूडी में, छोटे भाई ने उत्तर दिया। वह चुप हो गया। कुछ देर सतीश वहीं खड़ा रहा, फिर अंदर कमरे में चला गया। एक क्षण बाद उसकी पत्नी सिर पर घूंघट डाले हुए कमरे से निकली और अपने को इस तरह बचाती हुई जैसे कोई आग की लपट से बचता है, सामने रसोई में जाकर अंगीठी सुलगाने लगी। उसने जूते खोल दिए और चारपाई पर पीछे खिसक कर दीवार का सहारा ले लिया। संतू पकड़े गए हैं, माँ ने कहा। क्यों, क्या हुआ? उसने पूछा। संतू उसके सबसे छोटे भाई का नाम था।
कहीं से अफीम लाए थे, माँ ने बहुत आहिस्ता से उसके निकट सरकते हुए कहा। वही घर के बरा, से बरामद हुई। पुलिस आई थी, घर से पकड़ कर ले गई। कहाँ रखी थी? उसने पूछा। वह संतु की आदतों से परिचित था। नीचे वाली दुछत्ती में। कब हुआ यह? कल रात दो बजे। दो बजे? हाँ, वह जो बनियों का लड़का है ना मुन्नन, वही कहीं साइकिल चोरी में पकड़ा गया था। उसी को लेकर पुलिस घर आई थी। सतीश नहीं थे घर में? थे, माँ ने धीमी आवाज़ में कहा। उनका स्वभाव तो तुम जानते ही हो, घर से बाहर नहीं निकले। सतीश, उसने छोटे भाई को आवाज़ दी। सतीश ने उसकी आवाज़ के उत्तर में कुछ कहा नहीं, चुपचाप बाहर चलाया। क्या हुआ था? उसने पूछा। सतीश एक क्षण खामोश रहा, माँ की ओर घूर कर देखा, फिर बोला, हुआ क्या था? अफीम घर में लाकर रखी थी, वही बरामद हुई। पुलिस को कैसे मालूम कहाँ रखी थी? तलाशी ली थी क्या? मुन्नन को मालूम था, वही पुलिस लेकर आया था। लेकिन मुन्नन तो संतु का दोस्त है, वह पुलिस लेकर क्यों आएगा? सतीश एक क्षण चुप रहा, फिर बोला, साइकिल चुराने में कहीं पकड़ा गया था, पुलिस ने मारा पीटा होगा, पूछा होगा और क्या करते हो, सो बता दिया। तुम्हें ठीक से मालूम है क्या हुआ था? यही हुआ जो बता रहा हूँ, कोई आज से थोड़ी ही धंधा हो रहा था। कितनी अफीम थी? रही होगी आधा सिर। और संतु कहाँ है? जेल में। पुलिस सीधे जेल कैसे ले जाएगी? पहले मजिस्ट्रेट के यहाँ पेश नहीं करेगी? पेश किया था। तुम गए थे? हाँ। जमानत नहीं ली? जेल के लिए रिमांड हो चुकी थी जब मैं पहुंचा था। कितने बजे गए थे तुम? दो बजे। दिन में? हाँ। रात में जब उसको पकड़ कर ले गए तब तुम नहीं गए? नहीं। तो आज नहीं कोशिश की जमानत की? आज कोर्ट बंद है। छुट्टी में भी तो एक मजिस्ट्रेट बैठता है। मुझे नहीं मालूम, सतीश ने कहा। वह चुप हो गया। सतीश ने मुड़कर रसोई की ओर देखा। उसकी पत्नी चाय का कप लिए रसोई के द्वार पर खड़ी थी। कप उससे लेकर वह उसे देने लगा। उसने कप ले लिया और कहा, अम्मा को भी दे दो। दे रहे हैं, सतीश ने कहा और दूसरा कप लाकर माँ को दे दिया। वह चाय पीने लगा। होली की छुट्टियों में वह घर आया था। इससे पहले वह यहीं था, परंतु चार महीने पूर्व उसका ट्रांसफ़र पटना हो गया था। शुरू में वह अकेला ही गया, फिर एक महीने बाद जब उसे मकान मिल गया तो पत्नी और बच्चों को भी ले गया। माँ उस दिन बहुत रोई थी। इस घर को क्या होता जा रहा है, उन्होंने कहा था। अभी तक तो तुम थे तो संतु जरा तुम्हारा लिहाज करते थे, अब तो उनकी खुली छूट मिल जाएगी। सतीश को तो तुम जानते ही हो, किसी से कोई मतलब नहीं। पिंकी और गीता थे तो मेरा मन भी बहला रहता था। अब तो सारा दिन रोते रोते बीता करेगा। कम मन की वजह से यहाँ फंसी हूँ, नहीं तो मैं भी चली चलती तुम्हारे साथ। और वह गीता और पिंकी को सीने से चिपटाकर रोने लगी थी।
कम्मन उसका भांजा था, आठ वर्ष का। बहन की हैजे में मृत्यु हो गई थी। तब कम्मन छः महीने का भी ना था। माँ ने ही उसे पाल पोस कर इतना बड़ा किया था। वह शुरू से यहाँ रहा था और नानी को अम्मा कहा करता था। चौथे में पढ़ रहा था वह। कम्मन कहाँ है? उसने पूछा। खेलने गया होगा कहीं, माँ ने उत्तर दिया। तब तक कम्मन भी आ गया। नमस्ते बड़े मामा, उसने कहा और इधर उधर देखने लगा। होली पर वह अकेला ही घर आया था। पत्नी बच्चों के साथ अपने मायके चली गई थी। पहले उसी कमरे में वह रहा करता था जिसमें अभी सतीश रहता है। सतीश तब नीचे रहता था। उसके जाने के बाद नीचे का हिस्सा किराए पर उठा दिया। माँ और कम्मन रसोई के बगल वाले कमरे में रहते हैं, जिसे पूजा वाला कमरा कहा जाता है, क्योंकि उसमें लकड़ी का एक छोटा सा मंदिर रखा है जिसमें भगवान की मूर्तियां रखी गई। माँ रोज सवेरे उठकर पूजा करती है। उसे ध्यान आया कि वह खाली हाथ घर आया, कम से कम कम्मन के लिए तो कुछ लेकर आना चाहिए था। पढ़ाई वढ़ाई ठीक हो रही है? उसने कम्मन से पूछा। जी, कम्मन ने कहा। अच्छा, तो मेरे लिए सिगरेट ला दोगे? जी हाँ। उसने एक रुपये का नोट जेब से निकालकर उसे दिया। एक पैकेट चार मीनार ले आओ और बाकी पैसों का अपने लिए कुछ ले लेना। क्या ले लें? ले लेना कुछ भी, जलेबी ही ले लेना। जलेबियाँ उसे बहुत पसंद थी। जब यहाँ रहता था तो अक्सर सुबह दही जलेबी का नाश्ता करता था। कम्मन चला गया। वह सामान माँ वाले कमरे में उठा लाया और तहमत निकालकर कपड़े बदलने लगा। उसके पीछे पीछे माँ भी चली आई। मंदिर का क्या हो गया? कमरे में मंदिर न देखकर उसने पूछा। शुक्लाइन के घर भिजवा दिया। मेरी तबीयत तो ठीक नहीं रहती। सवेरे उठकर दो एक दिन नहा लिया तो सर्दी लग गई। सतीश की दुल्हन से कहा था वह आरती कर दिया करे, तो उन्होंने कह दिया हाँ उनसे ना होगा। वह चुप हो गया। दरवाजे वाला कमरा भी किराएदारों को दे दिया है क्या? नहीं, वह अपने कब्जे में है। संतू वहीं तो रहते थे। कपड़े बदलकर वह चारपाई पर लेट गया। सामने दीवार पर पिता का चित्र लगा था। छः सात वर्ष हुए उनका देहांत हुए। उसकी नौकरी तब लगी लगी ही थी। सतीश उन दिनों ड्राफ्ट्समैन की ट्रेनिंग ले रहा था। संतू नवे में था। काफ़ी कठिन दिन थे वे। पिता को रिटायर हुए चार पाँच वर्ष हो चुके थे। फंड का सारा पैसा बहन की शादी में निकल गया था। जैसे तैसे उसने एमए किया था। पिता ने किसी प्राइवेट फर्म में नौकरी कर ली थी। वह स्वयं पढ़ने के साथ ट्यूशन करता था। तीन चार ट्यूशनें करता था एक साथ। उस पर भी घर का खर्च नहीं चलता था। माँ ने बिस्तर लगा दिया। वह लेट गया और लेटे लेटे कोई पत्रिका पढ़ने लगा जो उसने रास्ते में खरीदी थी। सफ़र की थकान उसे महसूस हो रही थी। एक बार उसके मन में आया कि मित्रों से मिलाए। उसने घड़ी देखी, साढ़े सात बजे थे। वह टाल गया। सुबह देखा जाएगा, उसने सोचा।
द्वारिका मर गए, माँ ने कहा। कब? उसने पूछा। द्वारिका बाबू मोहल्ले के सबसे पुराने बाशिंदे थे, उसके पिता के घनिष्ठ मित्रों में से एक। वह उनको चाचा कहा करता था। एक महीना हुआ होगा, माँ ने उत्तर दिया। बीमार थे? हाँ, दो चार दिन बुखार आया होगा। उसके पिता की मृत्यु हो जाने के बाद भी द्वारिका बाबू होली पर हर वर्ष उसके घर आते रहे और मांग कर कुछ ना कुछ खाते थे। पिता थे तब तो हर वर्ष ठंडाई बनती थी और कभी-कभी एक दो बोतलें शराब की भी खुल जाती थी। होली का सामान बन गया? उसने पूछा। माँ ने कोई उत्तर नहीं दिया। पापड़ बने हैं, कमन ने कहा। गुजिया नहीं बनाई? सतीश कहते हैं उनके पास पैसा नहीं है, खोया छह रुपये सेर जो बिक रहा है। वह चुप रहा। कम्मन, सतीश ने अपने कमरे से आवाज़ दी। बड़े मामा से पूछो खाना दे जाए। ले आओ, उसने कहा। कम्मन ने एक थाली में पराठे और आलू बैंगन की सब्जी लाकर चारपाई पर रख दी। चारपाई पर वह खाने की उसकी पुरानी आदत है। खाना, पढ़ना, शेव सभी वह चार पर चारपाई पर ही करता है। माँ ने गिलास में पानी लाकर नीचे फर्श पर रख दिया। उसने खाना शुरू किया। पिंकी साफ साफ बोलने लगा अब? माँ ने पूछा। अभी कहाँ, तुम्हारे सामने जैसा बोलता था वैसा ही है। उन लोगों को भी लेते आते, चार महीने हो गए मुझे देखे। वह खाना खाता रहा। कम्मन का इम्तिहान हो जाए तो तुम भी वहीं चली आओ, एक दो महीने रह जाओ, उसने कहा। देखो अभी तो दो ढाई महीने हैं, और पराठा लोगे? दुल्हन, माँ ने सतीश की पत्नी को आवाज़ दी। नहीं नहीं बस, उसने कहा। खाना खाकर उसने हाथ धोए और बिस्तर पर लेटकर सिगरेट पीने लगा। माँ उठकर शायद खाना खाने चली गई। वह लेटे लेटे संतू के बारे में सोचने लगा। उसकी और संतू की उम्र में आठ वर्ष का अंतर था। सतीश उससे पाँच वर्ष छोटा था। संतू के बाद फिर माँ के कोई संतान नहीं हुई। संतू छः महीने का था तब माँ को टाइफाइड हो गया था। साथ ही संतू को भी हुआ था। छः महीने तक रहा। तीन बार रिलैप्स हुआ था। दो एक बार तो ऐसा हुआ कि माँ के प्राण अब निकले तब निकले। डॉक्टर लहरी का इलाज होता था। कई लोगों ने पिता को डॉक्टर बदलने की सलाह दी, परंतु उन्होंने उन्हीं का इलाज चलने दिया। आखिर उन्हीं के इलाज से फायदा भी हुआ और दोनों ठीक हो गए, माँ और संतू। परंतु इसका असर यह हुआ कि संतू का स्वास्थ्य हमेशा के लिए बिगड़ गया। शुरू से ही वह दुबला पतला था, सातवें में पढ़ता था। फिर तो उसे भयंकर किस्म का टाइफाइड हुआ। तीन महीने रहा। ठीक होने के बाद डॉक्टरों की राय के अनुसार एक वर्ष के लिए उसका स्कूल जाना बंद कर दिया गया। वही भूल हो गई। एक वर्ष वह जी भरकर घूमा। संगत भी कुछ खराब हो गई। पिता भी उन्हीं दिनों रिटायर हुए थे, वृद्ध भी हो चले थे। फिर आर्थिक कठिनाइयाँ भी थी। वह कुछ देख सुन नहीं पाते थे और नतीजा यह हुआ कि अगले साल जब दोबारा संतू का स्कूल जाना शुरू कराया गया तो उसका मन ही नहीं लगा पढ़ने में। अक्सर स्कूल जाता ही नहीं और फीस लेकर खर्च कर डालता था।
शुरू में तो पता ही नहीं चला, चार छः महीने बाद पता चला कुछ मारपीट हुई, मगर कोई अंतर ना पड़ा। वहीं से वह खराब रास्ते पर पड़ गया। वह उन दिनों एमए में पढ़ रहा था। पिता ने उससे कहा कि वही उसे देखे, मगर वह लापरवाही कर गया। बाद में भी उसने संतु की ओर ध्यान नहीं दिया, नहीं तो कहीं ना कहीं नौकरी ही लगवा देता। उसके कई मित्रों के पिता अच्छी जगहों पर काम करते थे और अब भी करते हैं। वह कह देता तो वे लोग उसे कहीं ना कहीं छोटी मोटी नौकरी पर लगवा सकते थे, परंतु उसने कभी उस और सोचा ही नहीं। और नतीजा यह हुआ कि शुरू में पतंग, गोली, कंचा चला, फिर जुआ, बीड़ी, सिगरेट और अब यह अफीम और जेल। माँ खाना खाकर आ गई। पानदान खोलकर उन्होंने पान लगाया और उसे भी एक दिया। थक गए हो तो कम्मन से पैर दबा लो, माँ ने कहा। नहीं नहीं। माँ थोड़ी देर चुप रही, फिर बोली, संतू का क्या होगा? साल भर का त्योहार है बेटा, किसी तरह उसे छुड़ा लो। अच्छा कल कुछ करेंगे देखो, उसने कहा। माँ चुप हो गई। फिर अपने आप बोली, बड़ा ही नालायक निकला, आज तक खानदान में कोई जेल नहीं गया था, घर की सारी इज्जत मिट्टी में मिला दी। उसने कुछ नहीं कहा। कितने दिन की छुट्टी लाए हो? माँ ने कुछ देर बाद पूछा। चार दिन, उसने कहा। बत्ती बुझा दे? माँ बिस्तर पर लेट गई। नहीं, जलने दो। माँ ने करवट बदल ली। वह पत्रिका पढ़ता रहा, परंतु अधिक देर जगा नहीं रह सका। उसने उठकर बत्ती बुझाई और आंखें बंद करके लेट गया। सोने से पहले उसने सोचा कि सुबह उठकर खुर्शीद के घर जाएगा। खुर्शीद उसका सहपाठी था। उसके पिता ने कई वर्ष जेल की नौकरी की थी। खुर्शीद जेल वालों को जानता था। उसी के साथ उसने सोचा वह जेल जाकर संतु से मिलेगा, फिर देखेगा क्या हो सकता है। सुबह वह कुछ देर से उठा, जैसी कि उसकी आदत थी। लेटे लेटे उसने कम्मन को आवाज़ दी। कम्मन आकर उसकी चारपाई की बगल में खड़ा हो गया। अखबार आ गया? उसने पूछा। कम्मन चला गया, शायद सतीश के कमरे में। लौटकर बोला, अखबार नहीं आता अब। अच्छा, वह चुप हो गया। माँ चाय ले आई। वह उठकर चाय पीने लगा। संतु को देखने जाओगे? माँ ने पूछा। हाँ, उसने कहा। मैं भी चलूं? तुम क्या करोगी चलकर? एक क्षण वह चुप रहा, फिर बोला, देखो आज जमानत का इंतजाम करूंगा कुछ। प्याला जमीन पर रखकर वह सिगरेट पीने लगा। कुछ रुपया हो तो दो, दो तीन रुपए का खोया मंगा ले। माँ ने कहा। अच्छा। उसने उठकर कोट की जेब से दस रुपए का नोट निकालकर माँ को दे दिया। तुम ही कह दो सतीश से, मेरे कहने से तो वह नहीं जाएंगे। उसने सतीश को आवाज़ दी। सतीश आ गया। लो यह रुपये लो, कुछ खोया वगैरह ले आओ। खोया? खोया तो आ गया, सतीश ने कहा। आ गया? हाँ, कल ले आया हूँ मैं। उसने माँ की ओर कुछ संदेह की दृष्टि से देखा। अरे मुझको क्या मालूम, मुझे कोई बताता है कुछ? माँ ने अपनी सफाई दी। इसमें बताने ना बताने की क्या बात है, सतीश ने कहा। माँ ने कुछ कहा जो वह सुन नहीं सका। वह आकर जाकर नीचे शौचालय के लिए गया। रुपए वहीं चारपाई पर छोड़ आया था। हाथ मुंह धोकर वह खुर्शीद के यहाँ जाने की तैयारी करने लगा। साइकिल है? उसने सतीश से पूछा। नहीं। कहाँ गई? संतू कहीं ले गए थे, लौटाकर नहीं लाए। लौटाकर नहीं लाए? क्या किया? क्या मालूम क्या किया, बेच दी होगी, नहीं तो कहीं गिरवी रख दी होगी। वह चुप हो गया। कपड़े पहनकर पैदल ही घर से निकल गया। खुर्शीद जेल के दो एक अधिकारियों को जानता था। उसी के साथ वह जेल पहुंचा। जेलर ने संतू को वहीं अपने कमरे में बुलवा लिया। संतू आकर चुपचाप खड़ा हो गया। उसने देखा संतू के कपड़े बहुत मैले थे, बाल रूखे थे, चेहरे पर बड़ी हुई दाढ़ी थी। बैठ जाओ, जेलर ने उससे कहा। तो वह कमरे में एक और पड़े लकड़ी के एक बक्स पर बैठ गया। खुर्शीद ने संतू की ओर देखा, फिर सिगरेट जलाकर जेलर से बातें करने लगा। क्या हुआ था? उसने संतू से पूछा। कुछ नहीं। कुछ हुआ ही नहीं और तुम्हें यूं ही पकड़ लिया? मुझको नहीं मालूम, संतू ने कहा। अफीम नहीं निकली थी घर से? अफीम नहीं तो कब निकली थी? तो क्या पुलिस से तुम्हारी कोई दुश्मनी है? मुझको नहीं मालूम। वह चुप हो गया। संतू की आदत है, वह ऐसे ही बातें करता है। वह चुप हो गया और थैले का सामान निकालकर उसे देने लगा। डबल रोटी, मक्खन और दाल मुठ वगैरह। दो पैकेट सिगरेट भी था। वह जानता था कि संतू सिगरेट पीता है, हालांकि उसके सामने कभी नहीं पी। खुर्शीद भी उठकर वहीं आ गया। क्यों भैया, क्यों यह सब काम करते हो? खुद परेशान होते हो और घर वालों को भी परेशान करते हो। संतू ने उसकी ओर देखा, बोला कुछ नहीं, जैसे जताना चाह रहा हो आपसे क्या मतलब। सतीश की साइकिल क्या की? उसने पूछा। मिल जाएगी, है कहाँ? एक दोस्त के घर पर है। थोड़ी देर बाद वह खुर्शीद के साथ वापस चला आया। सारी दोपहर उसे वकील और कचहरी करते बीती। बड़ी कठिनाई से चार बजे के करीब जमानत मंजूर हुई। खासा खर्चा भी हुआ। उसके पास अधिक रुपए नहीं थे। खुर्शीद के जरिए एक महाजन से सौ रुपये उसने सूद पर उधार लिए थे। पच्चीस वकील को दिए, चार पांच दरखास्त वगैरह देने में लग गए, पांच पेशकार को दिए। तब उसने दस्ती रिलीज ऑर्डर बनाकर दिया। पाँच बजे से पहले ही ऑर्डर पहुंच जाना चाहिए, वरना रिहाई नहीं होती। खुर्शीद उसके साथ रहा। उसी की जान पहचान के कारण पाँच बजे के बाद जेल पहुंचने के बावजूद रिहाई हो गई। खुर्शीद जेल से ही लौट गया। वह संतू के साथ घर आया। रास्ते में उसने संतू से कोई बात नहीं की। संतू के चेहरे से कदापि ऐसा नहीं लगा था जैसे उसे कुछ पश्चाताप हुआ हो। सात बजने के करीब पर वह घर पहुंचा। जीना चढ़कर ऊपर पहुंचते ही कमन ने जोर से कहा, अम्मा संतू मामा आ गए। माँ शायद अपने कमरे में थी, उठकर बाहर आ गई। किसी ने किसी से कोई बात नहीं की। माँ चारपाई पर बैठ गई, उसी पर वह भी बैठ गया। संतू दूसरी चारपाई पर बैठ गया। सतीश शायद अपने कमरे में था, वह बाहर नहीं निकला। उसकी पत्नी अंदर रसोई में कुछ कर रही थी।
माँ उसकी पीठ पर हाथ फिराने लगी। कम्मन, जाओ बड़े मामा के लिए कुछ खाने को ले आओ, सुबह से कुछ खाया पिया नहीं है बेटे, माँ ने कहा। फिर संतू से बोली, भैया कुछ तो ख्याल करो खानदान का, आज यह ना होता तो कौन छुड़ाता तुमको। संतू फिर भी कुछ नहीं बोला। गुजिया ले आए? कम्मन ने माँ से पूछा। नहीं, चाय बनवा दो जरा, उसने कहा। जाओ मामी से कहो चाय बना दे, माँ ने कम्मन से कहा। फिर से पूछा, कुछ खाया पिया था दिन में? वह अब भी उसकी पीठ पर हाथ रखे थी। हाँ, उसने उत्तर दिया। चाय पीकर वह बाहर चला गया। राजीव शायद देहरादून से आया, उसने सोचा। राजीव उसका बचपन का दोस्त था। Oil and natural gas commission में साइंटिफिक असिस्टेंट था। आजकल देहरादून में पोस्टेड था। होली पर हर वर्ष वह घर आता है, उसके मकान से दूर नहीं है। उसने जाकर राजीव को आवाज़ दी। राजीव बाहर आया, शायद कहीं बाहर जा रहा था। उसने कमरा खोला। कुछ औपचारिक सी बातें हुई। तभी यकायक राजीव ने पूछा, संतू के बारे में क्या सच है? हाँ। जमानत वमानत हुई? हो गई। राजीव फिर खामोश हो गया। उसने फिर घड़ी देखी। कहीं जा रहे हो क्या? उसने पूछा। हाँ, जरा भाभी के साथ पिक्चर जाने का प्रोग्राम था। जाओ फिर, तुम्हें देर हो रही है। वह खड़ा हो गया। राजीव भी खड़ा हो गया। सुबह आऊँगा, घर पर ही रहोगे? हाँ हाँ। वह बाहर सड़क पर आ गया। चौराहे पर उसने भोला की दुकान से सिगरेट ली। नमस्ते भैया, कब आए? भोला ने पूछा। यहाँ था तो रोज ऑफिस जाते समय वह साइकिल रोककर भोला की दुकान पर पान खाता था। कल, उसने कहा और सिगरेट जलाने के लिए टीन के डिब्बे से कागज का टुकड़ा उठाने लगा। माचिस ले लो भैया, भोला ने उसकी ओर माचिस बढ़ा दी। वह सिगरेट जलाने लगा। संतू भैया की जमानत हो गई? भोला ने पूछा। हाँ। उसने माचिस दुकान के तख्ते पर रख दी और अपने मकान की ओर चल दिया। घर आ रहा था तो उसने देखा होली पर लकड़ियों का ढेर लगा था। दो चार बच्चे शीशियों में रंग भरे खेल रहे थे। एक ने उसके कपड़ों पर छोड़ भी दिया था, परंतु यह तो होली जलने के तीन चार दिन पहले से होने लगता है। जिस दिन होली जलती है उस दिन तो खासा रंग चलता है पहले, लेकिन अब तो सभी त्यौहार बदल गए, रस्म निभाने की बात रह गई। क्या आज होली जलेगी? घर आकर उसने माँ से पूछा। हाँ। हमारी पिचकारी देखोगे बड़े मामा? कम्मन ने उसे पिचकारी दिखाने लगा। टीन की सस्ती सी पिचकारी थी, प्लास्टिक वाली भी है। उसने प्लास्टिक की एक जूते नुमा बनी पिचकारी भी उसे दिखाई। हाँ, यह तो बढ़िया है। वह उसे हाथ में लेकर देखने लगा। यह कह रहे थे वह बोतल में लगाने वाला फुव्वारा लेंगे, मगर सुना है बहुत महंगा आता है, ढाई रुपये का आता है, कम्मन ने कहा। अच्छा देखो, कल ले देंगे तुमको, उसने कहा। खाना खाओगे? माँ ने पूछा। हाँ लाओ, उसने कहा और कपड़े बदलने लगा। खाना खाकर वह लेट गया। होली तो आपने जाओगे? माँ ने पूछा। कितने बजे चलेगी? सुनते हैं चार बजे आग लगेगी, हम नहीं जाएंगे।
उसने कहा, संतू कहाँ गए? बाहर वाले कमरे में नहीं है। बत्ती तो नहीं जल रही थी वहाँ, तो निकल गए होंगे। इतना समझाया लेकिन ऊपर कोई असर ही नहीं पड़ता। अपने साथ ही लेते जाओ इनको, वहीं कहीं नौकरी लगवा दो, शायद सुधर जाए। उसने कुछ कहा नहीं, चुपचाप लेटा रहा। दूर कहीं लोग फाग गा रहे थे। ढोलक मंजीरे के साथ गाने के कुछ अस्पष्ट से स्वर देर तक कानों में पड़ते रहे। सुबह वह कोई नौ बजे सोकर उठा। माँ ने चाय ला कर दी। उसने सिगरेट सुलगा ली और चाय पीने लगा। कम्मन नीचे से रंग खेलकर आया तो ऊपर से नीचे तक रंग में सरोवर था, थर थर कांप रहा था, परंतु बाल्टी में रंग घोले जा रहा था। मुंह पर किसी ने कालिक लगा दी थी। छोटा भाई छत पर खड़ा उससे हंसी कर रहा था। अम्मा के ऊपर भी डाल दो थोड़ा सा रंग, वह कह रहा था। डाल दे अम्मा, कम्मन ने पिचकारी भरते हुए पूछा। मुझ बूढ़ी के ऊपर क्या डालोगे, जाओ बड़े मामा के ऊपर डाल आओ। कम्मन ने मुड़कर उसके कमरे की ओर देखा। वह चाय पीकर प्याला नीचे रख रहा था। उसने कुछ कहा नहीं। कम्मन चुपचाप बाल्टी लेकर नीचे चला गया। छोटे भाई की पत्नी रसोई में कचौड़ियाँ तल रही थी। दूसरे चूल्हे पर गोश्त पक रहा था। खुशबू से उसने अनुमान लगाया। कमरा रसोई के बगल में होने के कारण उससे धुआं भर गया था। वह उठकर छोटे भाई वाले कमरे में आ गया और बालकनी पर खड़े होकर नीचे गली में देखने लगा। कमन बाल्टी लेकर गली के नुक्कड़ पर खड़ा था। गली में कुछ बच्चे एक दूसरे पर रंग डाल रहे थे। नीचे पाइप पर पुत्तन सुनार महारीन से ठिठोली कर रहा था। तुम्हारे किसी ने रंग नहीं डाला? तुम डाल देव ना। सबके सामने कैसे डाल दें? तभी गली में रंग खेलने वालों की एक टोली ने प्रवेश किया। वह उनमें से कुछ लोगों को जानता था। इससे पहले कि वे वहां तक पहुंचे, वह बालकनी से हटकर कमरे में आ गया और बिस्तर पर लेटकर कम्मन की एक किताब उठाकर पढ़ने लगा। किताब इतिहास की थी। वह पढ़ने लगा। एक समय भारत बड़ा धनी देश था। उसे सोने की चिड़िया कहते थे। रंग खेलने वाले लोग नीचे गली में खासा शोर कर रहे थे। वे लोगों को मकानों से बुला रहे थे। कुछ लोग शायद भंग पिए हुए थे और जोर जोर से हंस रहे थे। उसने सोचा शायद उसे भी वे लोग बुलाएं, पर वे आगे बढ़ गए। उसे यह सब अच्छा नहीं लगता। जब से उसने होश संभाला कभी इस तरह रंग नहीं खेला। जाने क्यों उसे इस तरह रंग खेलना अजीब फुअड़पन सा लगता है। कोई आया नहीं? उसने माँ से पूछा। हर वर्ष उसके यहाँ कुछ लोग होली पर आते हैं। जीवन मामा, चौथे साहब, पान दरीबा वाली मौसिया, बच्चू दादा आदि। अभी तो कोई नहीं आया, माँ ने कहा। कुछ खाओ तो ले आऊं। नहीं, उसने उत्तर दिया। तभी राजीव ने उसे आवाज़ दी और वह उठकर बालकनी पर आ गया। क्या कर रहे हो, निकलो बाहर।
राजीव ने कहा। जाना ही पड़ेगा, वह जानता था। उसने कपड़े बदले जो होली के लिए एक पुरानी पैंट और कमीज वह साथ लाया था और नीचे उतर गया। कमरा खोला। राजीव ने उसे एक गुलाल आदि लगा दिया। उसने भी उसी से गुलाल लेकर उसके माथे पर लगा दिया। छोटा भाई एक थाली में पापड़ गुजिया आदि दे गया। चलो निकलोगे नहीं बाहर? राजीव ने पापड़ मुंह में रखते हुए कहा। पी आए हो क्या कहीं से? उसने कहा। चलो चलें। कहाँ चलोगे? यहाँ से तो निकलो पहले। वह उठकर ऊपर आया। माँ से बोला, अभी आते हैं थोड़ी देर में। उधर से ही मझली चाची, बाबू और रमेश के यहाँ होते आना, माँ ने कहा। अच्छा कहकर वह नीचे उतर आया। गली से बाहर निकल रहा था तो नुक्कड़ पर खड़े लड़कों ने उसे घेर लिया और उस पर रंग डालने लगे। वह रुक गया। बस बस, उसने घड़ी को पानी से भीगने से बचाने के लिए उस पर रुमाल बांध लिया। पियोगे तो थोड़ी सी ले लो चलकर, राजीवन ने कहा। कहाँ? मेरे यहाँ एक हाफ लाया था, थोड़ी बाकी है और थोड़ी पी। वह चला गया। राजीव ने अलमारी से बोतल निकाली, ऊपर से गिलास और एक प्लेट में भुना हुआ गोश्त ले आया। थोड़ी देर वहीं बैठकर उन लोगों ने थोड़ी थोड़ी सी पी। उसने सुबह से मंजन भी नहीं किया था, वैसे ही पानी से कुल्ला कर लिया। उसे हल्का हल्का नशा चढ़ने लगा। इसके बाद वे बाहर निकल आए। वैसे ही मोहल्ले में इधर उधर निरुद्देश्य घूमते रहे, परिचितों और मित्रों से होली मिलते रहे। मुझे जरा लाल बाग जाना था, चलोगे? कोई एक घंटे बाद राजीव ने कहा। किस लिए? एक रिश्ते की भाभी है, उन्हीं के यहाँ जाना है। पीने को मिलेगी वहाँ, तुम ही हो जाओ, उसने कहा। राजीव चला गया तो वह अकेला रह गया। पान की दुकान से उसने सिगरेट लेकर पी और एक क्षण खड़ा सोचता रहा कि क्या करे। तभी उसे ध्यान आया, माँ ने दो चार जगह जाने के लिए कहा था। पहले वह मझली चाची के यहाँ गया। मझली चाची विधवा थी। काफ़ी दिन हुए चाचा की टीबी में मृत्यु हो गई थी। संतान थी नहीं। मकान खासा बड़ा था। उसी में चाची की एक छोटी बहन भी रहती थी। वह भी विधवा थी, परंतु उसके एक लड़की की थी जिसका विवाह हो चुका था और लड़की दामाद भी उसी घर में रहते थे। उसने घर में प्रवेश किया तो आंगन में खासा हुड़दंग मचा था। छोटी चाची की लड़की के अतिरिक्त दो एक और लड़कियां कुछ नवयुवक आंगन में रंग खेल रहे थे। किसी ने उसके आने पर ध्यान नहीं दिया। वह एक क्षण वहीं द्वार पर खड़ा रहा, फिर आगे दलान में बढ़ गया। बगल वाले कमरे में चाची एक खटोले पर बैठी थी। उसने चाची के पांव छुए और वहीं बैठ गया। कौन है? चाची ने अपने मोटे चश्मे से उसकी ओर निहारा। मैं हूँ विपिन। वह जानता था कि चाची को साफ दिखाई देता है।
यह केवल उनकी आदत है। विपिन, बैठो भैया, बैठो। वह पहले ही बैठ चुका था। होली पर तो आ जाते हो, सो देख लेती हूँ, नहीं तो मुझको क्या मालूम मेरे भी कोई है, चाची ने कहा। मेरा ट्रांसफ़र हो गया है ना। उसने उनकी बात में छिपे कटाक्ष की ओर ध्यान नहीं दिया। कहाँ? पटना। कब हुआ? कई महीने हो गए और उसे अच्छी तरह याद था कि पटना जाने से पहले वह उनसे मिलने आया था और अपने ट्रांसफ़र के बारे में बताया भी था। चाची कुछ देर चुप रही, फिर अपने आप बोली, अरे मैं तो तंग आ गई हूँ इस घर से, सवेरे से हुड़दंग मचा रखा है इन लड़कियों ने। अरे ओ छोटी शकुन सबिता, कोई नहीं है सुनता? क्या है? किसी ने कहा। अरे तस्वीर में कुछ दे जाओ, विपिन आए हैं। कौन विपिन? छोटी चाची ने रसोई से पूछा। अरे फत्ते का लड़का। अच्छा आती हूँ। आंगन अब भी लड़कियों की खिलखिलाहट से गूंज रहा था। कौन लोग हैं? उसने पूछा। छोटी लड़कनी की सहेली हैं सभी, मेरी तो नाक में दम हो गए हैं और मैं कहती हूँ बस भी करो। वह कुछ हंसी फिर बोली, देवर आया है ना होली खेलने, सब सबे जुटी है। अच्छा और लोग भी तो हैं, उसने कहा। उसी के दोस्त यार हैं। तब तक छोटी चाची कुछ खाने पीने का सामान ले आई। अरे ये तो बहुत है, उसने कहा। भाई थोड़ा निकाल लो, ज़्यादा हो तो, मुझको तो कुछ दिखाई नहीं देता, चाची ने कहा। तब तक छोटी चाची के दामाद राम प्रसाद आ गए। रीजनल ट्रांसपोर्ट में काम करता था वह। खासी आमदनी होती थी। उसके साथ उसके दो एक मित्र भी थे। अरे विपिन बाबू आओ भैया आओ, कब आए पटना से? वह उसे अपने, लेकर अपने कमरे में चला गया। वहाँ उसके मित्र भी बैठे थे। राम प्रकाश छोटे छोटे गिलासों में शराब उड़ेलने लगा। मेरे लिए ना दीजिएगा, उसने कहा। क्यों पीते नहीं हो? वैसे ही कभी पी लेता हूँ सो पी ली, कभी कभी के लिए तो है। उसने एक गिलास उसे भी दे दिया तो वह इनकार ना कर सका। संतू का सब ठीक हो गया ना? अभी तो नहीं, राम प्रकाश ने पूछा तो उसने कहा, अरे सब ठीक हो जाएगा, इसमें कुछ है ही नहीं, बिशन सिंह से मैं कह दूंगा। कौन Bishan Singh? D Y S P city, मेरे यहाँ तो आते रहते हैं। संतू अभी मिले थे ना, मैंने उनसे कहा मुझको दो एक दिन में याद दिला दे। वह चुप रहा। आंगन में शोर कम हो गया था। वह थोड़ी देर और बैठा, फिर उठकर खड़ा हो गया। अच्छा अब चलूं? उसने कहा। चलोगे? अच्छा। राम प्रकाश उसे बाहर तक छोड़ने आया। आंगन में रंग खेलना बंद हो गया था तो एक दूसरे के मुंह से चमकीले सने पाउडर लगाए जा रहे थे। अरे भाई इनके ऊपर भी रंग डाल दो जरा, राम प्रकाश ने लड़कियों से कहा। आप तो जीजाजी वहाँ कमरे में जाकर छिप गए। किसी लड़की ने कहा। छिपा नहीं, तुम्हारे साथ रंग खेलने की तैयारी कर रहा था। वह चाची के पास आया। अच्छा चलता हूँ चाची। अच्छा भैया पान ले लिया? हाँ। ये संतू के बारे में सुनने आया कि जेल हो गई? चाची ने पूछा। हाँ छूट गए? अभी नहीं, जेल में है? नहीं, जमानत पर ले आया हूँ। अच्छा नमस्ते चाची। वहाँ से वह बाबू दादा के यहाँ आ गया। बाबू दादा उसके चचाजात भाई थे।
उससे आयु में काफ़ी बड़े, बल्कि उसे गोद में खिलाया था। उनकी शिक्षा दीक्षा उसी के घर उसके पिता की देखरेख में हुई थी। विवाह भी, परंतु विवाह के चार वर्ष बाद वह अपने परिवार को लेकर अलग हो गए थे। कुछ दिनों दोनों घरों में आना जाना भी बंद रहा। कामकाज में एक घर से दूसरे घर में निमंत्रण आता, परंतु शामिल कोई ना होता। आखिर काफ़ी दिनों बाद धीरे धीरे आना जाना शुरू हो गया। शुरू में बाबू दादा बड़े गुस्सेवर मिजाज के थे। उनका सारा घर, पत्नी, बच्चे सब उनके आगे थर थर कांपते थे, परंतु वह अब काफ़ी नर्म पड़ गए थे। आओ आओ, बाबू दादा ने उससे कहा और उसे कुर्सी पर बिठाकर तख्त पर बैठ गए। काफ़ी देर उससे इधर उधर की बातें करते रहे, पटना शहर के बारे में, ऑफिस के बारे में, उसके बाबा के बारे में। इसी बीच उन्होंने सिगरेट और शराब की भी पेशकश की, पर उसने मना कर दिया। इतने में ही चाचा ने अंदर आवाज़ दी, रेखा, चाचा को अंदर ले जाओ, नाश्ता वाश्ता कराओ। नहीं, मैं अब चलता हूँ। वह उठकर खड़ा हो गया। आओ लाला जी, तुम तो दिखाई ही नहीं देते, उसके अंदर घुसते ही भाभी ने कहा। कैसी तबीयत है आपकी, उसने पूछा। भाभी प्राय बीमार रहती थी, उनके हाथ पैर में सूजन आ जाती है, दिल की धड़कन की कोई बीमारी है। आज उठी हूँ थोड़ी देर के लिए, त्यौहार में उठा ना जाए तो काम नहीं बनता, मगर देखो जरा सा काम किया हाथ पांव फूल आए। वह धोती उठाकर पांव दिखाने लगी। वह चारपाई पर बैठ गया। मुन्ना, भाभी ने लड़के को आवाज़ दी, ला बेटा जरा लोटे में रंग तो घोल ला, लाला जी से होली खेल लूँ, हालांकि नहा चुकी हूँ। नहीं नहीं रहने दीजिए, ऐसे ही अबीर लगा देता हूँ। उसने से थोड़ा सा अबीर जेब से निकालकर भाभी के माथे पर लगा दिया। भाभी ने हाथ से अबीर लेकर उसके सारे मुंह और बालों में भर दिया। वह चुपचाप खड़ा रहा। तब तक रेखा थाली में गुजिया पापड़ आदि ले आई। शराब पिए है चाचा, उसने कहा। अच्छा, उसने कहा, तुमको कैसे पता? बाबू पूछ रहे थे ना, चल भाग यहाँ से, भाभी ने उसे डांटा। किस दर्जे में है ये? तीसरे में नाम लिखाया इस साल। वह गुजिया खाता रहा। एक पूड़ी ले आए लाला जी? नहीं नहीं भाभी, एक ठो बस। नहीं फिर कभी खाएंगे, अभी पेट बहुत भरा है। अच्छा, ये गुजिया तो सब खा डालो। भाभी पान लगाने लगी। जब हमारी शादी हुई थी तो तुम अपने दादा के साथ रंग खेलने आए थे। चार बरस के रहे होंगे, जरा सी पिचकारी लिए थे। तुमको याद नहीं होगा, मैंने तुम्हारे ऊपर रंग डाल दिया तो तुम रोने लगे थे। हम तुमको बहुत चुप कराए पर चुप ही ना हो तो। फिर हमारे बाबूजी ने तुमको पाँच रुपए का नोट दिया, तब जाके चुप हुए। गुजिया तुमको खाने को दी तो तुमने जेब में भर ली, याद नहीं होगा तुम्हें? वह हंसने लगा। याद कहाँ से होगा? हर वर्ष होली पर भाभी इस बात को याद दिलाती है और वह ऐसे सुनता है जैसे पहली बार सुन रहा हो।
चलने लगा तो भाभी ने पूछा, छोटे लाला और संतू को लाला नहीं लाए भाई? घूम रहे होंगे इधर उधर। संतू लाला की कहीं नौकरी लगी? नौकरी क्या लगेगी उनकी, अभी कल तो जेल से छूट कर आए हैं। जेल से? आपने नहीं सुना? पता नहीं कहाँ से अफीम वफीम ले आए थे भाई, पुलिस पकड़ कर ले गई। तो अब मुकदमा चलेगा? भाभी ने पूछा। हाँ चलेगा। राम राम, ये संतू लाला को क्या हो गया? दिमाग की खराबी है और क्या, उसने कहा। भाभी उसको छोड़ने दहलीज तक आ गई। दादा कमरे में अकेले बैठे थे। सुना? भाभी ने कहा, संतू लाला पकड़े गए थे, कल जेल से छूट कर आए हैं। क्या हुआ? दादा उठकर खड़े हो गए। उसने संक्षेप में सारी बात बताई। दादा कहने लगे, आजकल के लड़कों को समझ ही कहाँ है, हमारे भी तो साहबजादे हैं, इनको भी किसी दिन जेल होगी। मुन्ना वहीं खड़ा था। उसने उनकी ओर देखा। अच्छा चले दादा, उसने कहा, कुछ देर, बहुत बहुत देर हो रही है। चाची तो अच्छी तरह है? हाँ, देखो शायद शाम तक आऊँगा। अच्छी बात है। अच्छा नमस्ते दादा। नमस्ते भाभी। वह चला आया। कोई पौने दो बजने वाले थे। रंग चलना बंद हो गया था। हाँ, सड़कें अभी तक भीगी थी। मकानों की दीवारों पर, दुकानों पर, साइन बोर्डों पर हर जगह रंग खेले जाने के निशान थे। यहाँ तक कि गायों और कुत्तों पर भी रंग पड़ा था। कुछ लोगों ने तो सिनेमा के पोस्टरों के साथ भी रंग खेला था। रमेश के यहाँ जाए या ना जाए वह सोच रहा था। माँ ने कहा था, अंततः उसने सोचा दो मिनट में निपटा ही लूँ। रमेश उसकी बुआ का लड़का था, उसी की उम्र का रहा होगा। फूफा तीन चार वर्ष हुए कहीं तीर्थ करने गए थे, तब से लौट कर ही नहीं आए। बुआ है, रमेश उसकी पत्नी और उसके चार बच्चे। रमेश का विवाह उसके विवाह से कई वर्ष पहले हो गया था। यद्यपि पत्नी की आयु ज़्यादा नहीं है, परंतु चार बच्चे होने के कारण उसका स्वास्थ्य अवश्य गिर गया है। वह पहुंचा तो रमेश घर में नहीं था। उसकी पत्नी कुंती रंग से भीगे कपड़े पहने धूप में बैठी थी। अजी बड़ी राह दिखाई है आपने, उसने कहा। आपकी ही वजह से अभी तक नहाया नहीं मैंने। अम्मा जी ने कहा भी नहा डालो, अब आप नहीं आएंगे, लेकिन मुझे विश्वास था कि जरूर आएंगे। हाँ देर हो गई, उसने कहा और फर्श पर पड़ी चारपाई पर बैठने लगा। अब बैठिए नहीं, इधर आ जाइए पहले, उसने कहा। रंग पहले से घुला रखा था दो बाल्टियों में, एक में हरा दूसरे में लाल। वह उठकर खड़ा हो गया। कुंती उसका हाथ पकड़कर छत पर जिधर रंग पड़ा था उधर ले गई और लोटे से बाल्टी में से रंग लेकर उसके ऊपर डालने लगी। उसने उसके हाथों से लोटा छीन लिया और रंग लेकर उसके ऊपर डालने लगा। अच्छा अब आपको चुप बैठना पड़ेगा, तो खड़े खड़े डाल लो ना, उसने कहा। आप लंबे पड़ते हैं तो झुक जाता हूँ, और वह झुक गया। कुंती ने लोटे से खूब उसके ऊपर रंग डाला और हाथ में रंग लेकर उसके मुंह पे लगाने लगी। अच्छा ठीक है लगा लो, उसने कहा और अपने हाथ में भी रंग लेकर उसके मुंह में लगाने लगा। उसने बचना चाहा, परंतु उसने उसे पकड़ लिया और मुंह में रंग लगा दिया। उसका मुंह चमकने लगा।
वह वापस चारपाई पर आकर बैठ गया और धूप में कपड़े सुखाने लगा। कुंती रिश्ते में उसकी भाभी थी, परंतु वह उसे कुछ कहता नहीं था, शायद इसलिए कि वह उम्र में उससे काफ़ी छोटी थी। जब वह एमए में पढ़ता था तो अक्सर उसके यहाँ आया जाया करता था, घंटों उससे बैठकर बातें किया करता, कभी कभी उसे पढ़ाया भी करता। उसी के कहने पर उसने हाई स्कूल का फॉर्म भरा था और शायद उसी की सहायता से पास भी हो गई थी, थर्ड डिवीज़न। परंतु उसके बाद धीरे धीरे आना जाना कम हो गया। कुंती अंदर से खाना ले आई, पूरी सब्जी वगैरह थाली चारपाई पर रखकर वह बच्चे को गोद में लेकर दूध पिलाने लगी। अरे यह खाना क्यों ले आई हो? उसने कहा। खाना तो पड़ेगा आपको। नहीं, बहुत पेट भरा हुआ, शाम को खा लूँगा। मैं जानती हूँ शाम को आप नहीं आएंगे। आऊँगा, ज़रूर आऊँगा। आप ऐसे ही झूठ बोल देते हैं। अच्छा एक टुकड़ा खा लीजिए। और उसने थोड़ा सा खा लिया। बुआ कहाँ है? ऊपर छत पे धूप सेक रही हैं। वह उठकर उनसे मिलने चला गया। लौटकर घर आया तो कोई तीन बजे थे। कमर नहा धोकर नए कपड़े पहनकर इधर उधर टहल रहा था। कोई आया था? उसने माँ से पूछा। हाँ, चौथे साहब आए थे। जीवन मामा नहीं आए? और पान दरीबा वाले मौसी वह भी नहीं आए, वह तो परसाल भी नहीं आए थे। वह चुप हो गया। तुम सब कहीं हो आए? माँ ने पूछा। हाँ, तो अब नहा डालो, पानी गर्म है। वह नहाने बैठ गया। हाथ पैर का रंग छुड़ा ही रहा था कि तभी उसे ध्यान आया कि जब उसने बाहर कमरे में राजीव को बिठाया था तो कमरा बहुत गंदा था। बाहर का कमरा किसी ने साफ किया? उसने पूछा। कौन साफ करेगा? माँ ने पूछा। मैं ही साफ करूँ तो करूँ, सो मुझे अब दिखाई ही नहीं देता। वह नहाने के बीच से उठ खड़ा हुआ और कमरा साफ करने लगा। कमरा साफ करने के बाद उसने स्नान पूरा किया। तौलिए से बदन पहुंच ही रहा था कि तभी संतू आया। आंखें चढ़ी थी, पैर ठीक नहीं पड़ रहे थे। आकर फर्श पर बैठ गया, फिर वहीं लेट गया, आंखें बंद कर ली। वह चुपचाप बदन पहुंचता रहा। माँ भी खामोश रही। थोड़ी देर में संतू उठा और नाली के पास बैठकर कै करने लगा। कै करके फिर लेट गया। माँ बाल्टी से पानी लेकर कै बहाने लगी। खाना ले आए? माँ ने उससे पूछा। नहीं, पेट भरा है। उसे ध्यान आया उसने सुबह से मंजन ही नहीं किया था। वह तो टूथब्रश लेकर दांत साफ करने लगा। विपिन, जीवन मामा सदा जीने पर से ही आवाज़ देते थे। आइए मामा, उसने कहा। आ जाऊँ? हाँ हाँ आइए ना। वह जीने के सामने आ गया। लाओ भाई गोश्त पूरी खिलाओ। जीवन मामा छत पर निकल आए। हर वर्ष होली पर वह गोश्त खाने आते हैं। उनके यहाँ सब लोग शाकाहारी हैं, अतः घर में पकता नहीं। वह छत पर पड़ी कुर्सी मेज ठीक करने लगा। इनको क्या हो गया? जीवन मामा ने संतू को छत पर आंखें बंद किए पड़े देखा तो पूछा। अजी कहीं से पी पिलाए होंगे, उसने कहा।
जीवन मामा चुप हो गए। तुम कब आए? दो तीन दिन हो गए। बच्चों को नहीं लाए? वे अपने नाना के यहाँ गए। और बहन जी कहाँ हैं? अंदर होंगी, उसने कहा और माँ को आवाज़ देने लगा। अम्मा, जीवन मामा आए हैं। माँ बाहर छत पर आ गई। नमस्ते बहन जी, मामा ने कहा। नमस्ते, माँ ने कहा, बैठो। मामा पहले से ही बैठे हुए थे। और क्या हालचाल है? अभी तो आपको साफ दिखाई नहीं देता। कहाँ दिखाई देता है? जान पड़ता है बस कोई बैठा है, शक्ल नहीं दिखाई देती। भाई साहब को ना रहने के बाद से आपकी तंदुरुस्ती काफ़ी गिर गई है। रह थोड़ी गया है कुछ शरीर में, माँ ने कहा। अम्मा, मामा के लिए गोश्त पूरी ला कर दो, उसने कहा। गोश्त तुम परस दो, पूरी मैं निकाले देती हूँ, माँ ने उठते हुए कहा। वह गोश्त निकालने के लिए प्लेट ढूँढने लगा। जीवन मामा कुर्सी पर बैठे बैठे संतू को निहारते रहे। जीवन मामा बहुत दूर के रिश्ते से उसके मामा लगते हैं। उसके पिता के घनिष्ठ मित्रों में से थे। हालांकि उम्र में उनसे बहुत छोटे थे। पिता थे तो रोज बिना नगद शाम को आते थे। बातचीत का सिलसिला कभी ख़त्म ही नहीं होता था। पहले जब स्वतंत्रता नहीं मिली थी तब जीवन मामा कांग्रेस की बड़ी तारीफ करते। स्वतंत्र स्वतंत्रता मिलने के बाद वह कांग्रेस की बुराई करने लगे और कम्युनिस्टों की तारीफ। पहले जब पिता थे तो होली पर जीवन मामा के आने पर घर में बोतल खुलती थी। हालांकि दोनों आदमी मुश्किल से एक एक छटांग पीते थे, परंतु उसके बाद इतनी गर्मा गर्म बहस होती थी कि माँ कहने लगती, पीते तो सबको देखा, लेकिन पीकर झगड़ा करते और किसी को नहीं। और पिता की मृत्यु के समय जीवन मामा अपने घर गए हुए थे। लौटकर आए तो घंटों घर आकर रो, रोते रहे थे। उसी के बाद से धीरे धीरे उनका आना जाना कम हो गया। अब तो होली दिवाली पर ही आते हैं। माँ पूरी निकाल लाई थी। वह प्लेट में गोश्त निकाल रहा तो मामा ने कहा, हड्डी वाली बोटी देना भाई। उसने छाट कर बोटियाँ निकाली और प्लेट में लाकर मेज पर रख दी। तुम नहीं खाओगे? मैं खा चुका हूँ, उसने कहा। मामा खाने लगे। अरे गोश्त तो बहुत बढ़िया बना है भाई, उन्होंने कहा। खाने की तारीफ वे हमेशा करते थे। पिता अक्सर इस पर उन्हें टोकते थे, भाई खाने के बाद तारीफ करते तो मैंने लोगों को सुना है, और तुम तो खाते खाते ही तारीफ करते जाते हो। अरे भाई इससे खाना और अच्छे लगने लगता है, मामा कहते। संत उठकर बैठ गया। थोड़ी देर बदहवास सा बैठा रहा, फिर उठकर नीचे चला गया। जीवन मामा के चेहरे पर कुछ रेखाएं उभर आई। उन्होंने खाना रोक दिया। अच्छा यह तो बताइए, यह कौन सा तरीका है? भाई साहब होते तो आज कितना अफसोस होता। ऐसे आदमियों के साथ तो बिल्कुल भी हमदर्दी नहीं करनी चाहिए। अब क्या बताएं आपको, यह तो पकड़े गए थे। हाँ मैंने सब सुना है। तुमने गलती की जो इसे छुड़ा लाई ने। मैं तो पड़ा रहने देता, सिर्फ अम्मा का ख्याल था।
ममता नहीं मानती भैया, माँ ने कहा, नहीं तो ऐसे लड़के से बिना लड़का ही भला। नहीं बहन जी, जीवन मामा ने कहा, आप जितनी ममता कीजिएगा उतने ही ये और खराब होंगे। माँ चुप रही। जीवन मामा फिर खाने लगे। खाना खाकर वह हाथ धोने लगे तो माँ पानदान खोलकर पान लगाने लगी। पान खाकर मामा जाने लगे तो वह उनको नीचे तक पहुंचाने गया। द्वार पर था तभी देखा कि सतीश कहीं बाहर से आ रहे हैं। कहाँ गए थे? उसने पूछा। ऐसे ही एक दोस्त के यहाँ गया था। वह जीना चढ़ रहे थे। तुम बैठोगे कुछ देर दरवाजे? नहीं, छोटे भाई ने कहा। माँ ने पान लगा रखे थे। तश्तरी लेकर वह चुपचाप नीचे उतर आया और दरवाजे का कमरा खोलकर बैठ गया। गली में होली मिलने वाले लोग आ जा रहे थे। मशीन की तरह वे उसके कमरे में भी आते, गले मिलते, तश्तरी से पान लेकर खाते, एक दो बातें करते, जैसे कब आए कब तक रहोगे आदि आदि, और उठकर चले जाते। कुछ लोग खड़े खड़े ही एक मिनट के लिए रुकते, कुछ एक दो मिनट बैठ जाते। लोग बैठते तो वह भी बैठ जाता, उनके चलते समय फिर उठकर खड़ा हो जाता। उसे यह सब पसंद नहीं था, पर माँ के ख्याल से ही वह इतनी देर बैठा रहा। आठ बजे तक लोगों का आना कम हो गया तो उसने दरवाजे के किवाड़ बंद किए और ऊपर आ गया। अभी आ रहा हूँ थोड़ी देर में, उसने माँ से कहा और बाहर चला आया। दो एक मित्रों के यहाँ गया, परंतु कोई नहीं मिला। कुछ देर वैसे ही इधर उधर घूमता रहा। कोई दस बजे के करीब लौट आया। मकान के अंदर घुसा तो माँ जीने में थाली में खाना लेकर उतर रही थी। यह खाना कहाँ ले जा रही हो? संतू के लिए ले जा रही हूँ। खाए चाहे ना खाए, मुझे क्या करना, पूछ लेती हूँ इनको तो तुम जेल में ही पड़े रहने देते तो अच्छा था, उन्होंने कहा। वह एक क्षण दहलीज पर रुका रहा। माँ ने कमरे के भिड़े हुए किवाड़ खोले तो उसने देखा संतू तखत पर पेट के बल लेटा था। अभी तक वह रंग भरे कपड़े पहने था। वह जीना चढ़कर ऊपर आ गया। कम्मन चारपाई पर सो रहा था। छोटे भाई का कमरा बंद था। कपड़े बदलकर वह बिस्तर पर लेट गया। थोड़ी देर में माँ ऊपर आई। खाना खाया संतू ने? उसने पूछा। अरे खाना क्या खाएंगे, पिए पड़े हैं। फिर थोड़ी देर बाद बोली, खाएं चाहे ना खाएं, अब मैं नहीं जाऊंगी पूछने, तुमको दूँ खाना? नहीं मैं नहीं खाऊंगा, दिन भर उल्टा सीधा खाते खाते पेट खराब हो गया। उसने कहा। थोड़ा सा लो। नहीं, तुमने खाया ही नहीं कुछ, गुजिया ही खा लो एक दो। नहीं भूख नहीं है, उसने कहा। तो माँ चुप हो गई। सतीश कहीं गए हैं क्या? उसने थोड़ी देर बाद पूछा। हाँ सिनेमा गए हैं, दुल्हन भी तो गई है। अच्छा, कहकर वह थोड़ी देर लेटा रहा। बत्ती बुझा दूं? उसने पूछा। बुझा दो, मुझको वैसे भी बत्ती की क्या जरूरत, मेरे लिए तो बत्ती ना बत्ती बराबर है, माँ ने कहा। बाहर के किवाड़ बंद है? हाँ। उसने उठकर बत्ती का स्विच ऑफ किया तो कमरे में अंधेरा फैल गया। कल मैं लौट जाऊंगा, उसने कहा। अच्छा, माँ ने उसकी ओर करवट ले ली। अंधेरे में वह उनका चेहरा नहीं देख सका।